Hi everyone, welcome to Unacademy's Let's Crack MP Exam. This is me Ankur Dubey. बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं दोस्तों आप सभी का। तो ये हमारी टीम है दोस्त, जो MPPSC और व्यापम के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनकी प्रिपरेशन आपके लिए कराती है अकॉर्डिंग टू सिलेबस। जितना भी एग्जाम, चाहे आपका सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हो, जेल प्रहरी का हो, MPPSC का हो या कोई भी एग्जाम हो, उसकी प्रिपरेशन हमारी टीम के थ्रू आपके लिए to the point according to syllabus सारी की सारी प्रिपरेशन कराई जाती है। ये कुछ मेरे बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा unacademy इंडिया का लार्जेस्ट ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है दोस्त। यहाँ पर आप एक नहीं, दो नहीं, पाँच नहीं, बल्कि ऐसे लगभग थर्टी प्लस कोर्सेज हैं जिनकी प्रिपरेशन आप घर बैठे कर सकते हैं। इस कोरोना पीरियड में आपको किसी दूसरी सिटी में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप घर पे बैठिए, हम unacademy के थ्रू आपके पास इंडिया के टॉप Educators लेकर आएंगे जो आपके मेंटर बनेंगे, जो आपकी पढ़ाई को और भी ज़्यादा सरल सरल करेंगे। ठीक है, ऑलरेडी वो सिलेक्टेड है, वो कैसे सिलेक्टेड हुए अपनी स्ट्रेटेजी शेयर करेंगे, अपनी वीडियोस शेयर करेंगे और उन वीडियोस को आप n number of time use कर सकते हो। एक बारी नहीं, दो बारी नहीं, जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं हो जाता तब तक आप उन वीडियोस को देख सकते हो, टेस्ट सीरीज लगा सकते हो, मॉक टेस्ट दे सकते हो। ये सारी की सारी चीज़ें आप unacademy के साथ यहाँ पे कर सकते हो। उसके लिए बस सबसे पहले आपको unacademy की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होगा। तो अगर जब आप लर्निंग ऐप को आप डाउनलोड करोगे तो बहुत सारे आपको फ्री कोर्सेज भी यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे। तो download the Unacademy's learning app first and then choose your goal according to your wishes. चाहे आपको MPPSC करना हो, यूपीएससी करना हो या जिस भी फील्ड की आप तैयारी कर रहे हो उसका गोल चूज यहाँ पर आप कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा गेट सब्सक्रिप्शन बटन पे। जैसे आप यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन बटन को आप क्लिक करते हो तो आपको एक पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन मेन्यू यहाँ पर ओपन हो जाएगा। दो साल या एक साल का सब्सक्रिप्शन प्लान यहाँ पर आप ले सकते हैं। दो साल के लिए केवल और केवल आपको ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना है और ये एक डिस्काउंटेड प्राइस है। दस परसेंट डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिलने वाला है। और वो कब मिलेगा? जब आप यहाँ पे मेरा कोड यूज़ करोगे, that is A D Y T, A D for Ankur Dubey, YouTube for Y T. Viral कर दो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है इस कोड को, ठीक है, A D Y T Ankur Dubey YouTube, okay. ये कोड आपको 10% डिस्काउंट देगा। एक्चुअल कॉस्ट इसकी 12,800 कुछ है। अगर आपने कोड लगाया है तो 10% डिस्काउंट मिलेगा। इस डिस्काउंट के साथ साथ आपको मेरी पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी। इस मेंटरशिप में हम मेंस की सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। एक एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको क्लियर करके बताऊंगा कि मैंने किस तरह से एग्जाम को क्वालिफाई किया, मैंने किस तरह से यहाँ पे लास्ट ईयर इंटरव्यू फेस किया, ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस यहाँ से आपसे करूँगा। अगर आपकी कोई सिबलिंग्स या कोई और भी भाई बहन है जो unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है, पर यहाँ पे वो मान लो क्लैट या किसी दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, तो वो मेरे कोड के थ्रू यहाँ पर भी टेन परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं। तो कोशिश करिए आप यहाँ पे भी मेरा टेन कोड लगा के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं।
कुछ मेरे प्लान्स जो मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ, जिसमें हमने पॉलिटी का यूनिट वन कंप्लीट कर लिया एज it is, जैसा सिलेबस में लिखा हुआ है उसी तरह से हमने इसको कंप्लीट किया है। यूनिट टू भी हमने पूरा का पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट कर लिया है, एक एक टॉपिक हमने उसी तरह से कंप्लीट किया जैसा सिलेबस में था। यूनिट थ्री के दोस्त केवल और केवल अब कुछ ही क्लासेस बची हुई हैं, पाँच छः क्लासेस बची हुई हैं और यूनिट थ्री भी हमारा कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। एन जी ओज तक तो हमने कंप्लीट कर ही लिया है, मीडिया की भूमिका चल रहा है, ये भी जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाएगा। और फिर बात करें यूनिट फोर की, तो यूनिट फोर में भी आपने देखा है कि दो क्लासेस तो हम इसकी ले चुके हैं, दो क्लासेस और बची हैं, तो वो जल्द आपको मिलके इस महीने में यूनिट फोर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो use my code A D Y T for ten percent discount और ये सारे के सारे कोर्सेज भी मेरे आप देख सकते हैं। हाँ, और मॉडर्न हिस्ट्री का कोर्स है वो भी आपको जल्द मिल जाएगा, आ, सुबह ग्यारह बजे से उसके आसपास क्लासेस होंगे। तो कल मैंने आपको बहुत सारी मृदा के बारे में बता दिया था, जलोढ़ मिट्टी क्या होती है हमने देख लिया था, काली मिट्टी क्या होती है, लाल पीली क्या होती है। आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं लेटराइट मिट्टी की। लेटराइट मृदा यहाँ पे क्या होती है? तो दोस्त ये जो मृदा होती है कुछ अलग सी नहीं होती है, ये भी लाल मृदा की तरह ही होती है। अब कई बार क्या होता है कि मान लो लाल जो मिट्टी है, कल मैंने आपको बताया था असम वाले एरिया में भी आपके लिए रेड सॉइल मिल जाएगी, जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना, वहाँ पर भी आपको ये मृदा मिलेगी। अब आपने देखा कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में मासिनराम हो गया और बहुत सारे रीजन हो गए जहाँ पर बहुत ज़्यादा वहाँ पे बारिश होती है, ठीक है, और ये मिट्टी पाई जा रही है। तो इस बारिश से क्या होता है कि इस मिट्टी में जितने भी जैविक गुण होते हैं या जो भी इसके जैविक तत्व होते हैं वो धीरे धीरे क्या होते हैं, नीचे की ओर पलायन कर जाते हैं, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बारिश होती है तो जितने भी इसके जैविक गुण हैं वो नीचे की ओर पलायन कर जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि ये जो मिट्टी होती है ना, जहरी तो गीली हो जाती है, अब जब ये सूख जाती है ना, उसके बाद इसका पूरा का पूरा मिट्टी का जो पानी जल होता है वो वाष्पीकृत हो जाता है, तो ये मिट्टी ईंट की तरह बिल्कुल दिखने लगती है। तो इसका कलर जो ईंट होती है ना, जैसे हमारे जो घर में ब्रिक्स होती है, उसकी तरह इसका रंग बिल्कुल एकदम लाल हो जाता है, बिल्कुल लाल कलर हो जाता है। तो इसका लाल कलर तो हालांकि उसी के कारण होता है, हमारा जो आयरन ऑक्सीडाइज के कारण नहीं होता है, ठीक है, उसकी प्रेजेंस के कारण, पर एकदम लाल दिखने लगती जब ये क्या होती है यहाँ पे बारिश के बाद जब, जब वाष्पीकृत हो जाता है पानी। इसके अलावा इसमें सिलिका हो गया, चूने हो गए, ये सारे के सारे तत्व आपको जितने भी जो तत्व होते हैं ना वो रिसकर पानी के साथ नीचे की ओर चले जाते हैं और केवल और केवल दोस्तों यहाँ पे लोहा और एल्यूमिनियम ही बचता है। इस कारण से ये कैसी दिखती है, लाल कलर की दिखती है और लेटराइट मिट्टी कहते हैं। है लाल पीली मिट्टी, पर ज़्यादा बारिश हुई है तो जो मेन इसके तत्व हैं, है ना, सिलिका हो गया, चूना हो गया, वो नीचे की ओर चले गए, जो दूसरे तत्व हो गए लोहा वगैरह वो ऊपर ही बने रहे, है ना, लोहा और एल्यूमिनियम ऊपर ही बने रहे और सिला और सिलिका और चूना नीचे चले गए, ठीक है। तो इस कारण से दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि ये मृदा काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो जाती है, ठीक है। लेटराइट मिट्टी के बाद दूसरी मिट्टी के कुछ और भी चीज़ें बता दूं लेटराइट मिट्टी में, तो जैसे मैंने बताया कि ये कठोर हो जाती है, पोटास, है ना, और दूसरा।
कि आयरन और एल्यूमिनियम के कारण ये तत्व ऊपर रहते हैं। दूसरा दोस्त, इसमें चूना, नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की कमी मिलेगी। ये अधिकतर चीज़ें हर मृदा में भी आपको यहाँ पर कमी मिलने वाली है, इसी कारण से ये अम्लीय प्रवृत्ति की भी आपको मिलेगी, ठीक है। हालांकि लोहा और एल्यूमिनियम की कह सकते हैं हम इनकी मात्रा तो ज़्यादा रहेगी, फिर भी उतनी नहीं रहेगी जितनी होनी चाहिए थी, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इस मृदा का विस्तार आपको कहाँ मिलेगा, केरल साइड मिलेगा। तो साउथ में आप यहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पे ये टिक लगा हुआ है, है ना, लेटराइट मिट्टी का, जहाँ पे पिंक कलर से बनी हुई है वहाँ पे सभी जगह लेटराइट मिट्टी ही पाई जाती है। तो आप यहाँ पे एरिया देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर हमारी लेटराइट मिट्टी प्रयोग हो रही होगी। तो ये जैसे देखिए राजस्थान का थोड़ा सा हिस्सा हो गया, और ये राजस्थान का पूर्वी हिस्सा हो गया, ये कोस्टल एरियाज हो गए, थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा हो गया। तो इन सारी जगहों पे आपको लेटराइट मिट्टी देखने मिलने वाली है। लेटराइट मिट्टी की सबसे अच्छी चीज़ मैंने आपको बताई कि इसकी जो उर्वरक क्षमता होती है वो कम होती है। तो अधिकतर जितनी भी लाल मिट्टी होती है उनकी सबकी उर्वरक क्षमता कम होती है, पर उनमें ऐसा नहीं कि कुछ भी चीज़ उगाई नहीं जा सकती, बिल्कुल उनमें सबसे ज़्यादा मोटे अनाजों की क्या की जाती है, उपज की जाती है। मोटे अनाज में जैसे कि दाल हो गया, है ना, मोटे तिलहन हो गया, काजू हो गया, ये कुछ ऐसे हैं मोटे अनाज हैं जो सबसे ज़्यादा आपको मिलेंगे। इस इसके बाद साउथ में अगर बात करें, जहाँ पे हम केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, आसाम हो गया, ये क्षेत्र तो यहाँ पे पाए जाते हैं, पर यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कल्टीवेशन आपको मिलेगा मोटे अनाजों का ही, ठीक है। तो आई थिंक आपको लेटराइट मिट्टी यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। अब बात कर लेते हैं हम पर्वतीय मृदा की। पर्वतीय मृदा क्या होती है, नाम से ही दिख रहा है दोस्त, पर्वतीय और मृदा मतलब कि मिट्टी, ऐसी मिट्टी जो कहाँ पर पाई जाती है, वनों पर पाई जाती है। तो बिल्कुल जो टॉप एरियाज होते हैं ना बन के, वहाँ आपको ये मिट्टी मिलेगी। पर्वतीय ढाल विकसित होने के कारण इस मृदा की परत पतली हो गई। हुआ क्या था कि जब यहाँ पे पर्वतों का निर्माण हुआ, ज्वालामुखी उद्भेदन की क्रिया के कारण ही निर्माण हुआ था इनका। अब क्या हुआ कि बहुत हजारों सालों बाद भी क्या हुआ, इसके जो इसकी स्लोप्स हैं, हिली स्लोप्स हैं, तो बहुत सारे ऐसे कारक होते हैं, जली जल भी हो गया, हिमनद हो गया, वर्षा हो गया, वर्षा के अलावा सूर्य की किरणें हो गई। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो यहाँ पर क्या करते हैं, इस मृदा के जितने भी दोस्त यहाँ पे अपक्षालन कारक होते हैं वो सारे के सारे दोस्त यहाँ पे क्या हो जाते हैं, इस मृदा की अम्लीय स्थिति को घोषित कर देते हैं, ठीक है। तो अम्लीय स्थिति यहाँ पे इसके द्वारा बना दी जाती है। दूसरा, इस मृदा में भी आपको पोटास, फास्फोरस और चूने की कमी मिलेगी। तो जितनी भी अधिकतर मृदा होती है ना, उनमें कहीं ना कहीं आपको इनकी कमी तो देखने मिलने ही वाली है, ओके। तो ये कुछ मैंने पर्वतीय मृदा के बारे में आपको बताया था। आई थिंक अब आपके सारे के सारे यहाँ पे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे पर्वतीय मृदा को लेकर। आज हम पूरा का पूरा इस मृदा के टॉपिक को ख़त्म कर लेंगे और इसके बाद कुछ मृदा की जो प्रॉब्लम्स हैं आज उसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। तो बस दो दिन की क्लासेस और रहेंगी और मृदा का चैप्टर हम पूरा ख़त्म कर देंगे दो दिन में।
तो मैं वही बता रहा था कि ऐसे बहुत सारे कारक होते हैं, उन कारकों के कारण क्या होता है कि जो मृदा जो पहाड़ों के ढालों वाले क्षेत्र क्षेत्र पर होती है ना, वो सारी की सारी क्या हो जाती है, पतली हो जाती है, ठीक है, है ना, पतली हो जाती है। पर ऐसा नहीं कि उसकी उर्वरकता शक्ति चली गई, बिल्कुल जब भले वो पतली हो गई है पर वहाँ पर बहुत सारी फसलें उगाई जा सकती हैं, जैसे चाय, कहवा, मसाले, जितनी भी आपने फसलें देखी होंगी वो सारी की सारी इन्हीं इन्हीं क्षेत्रों में उगाई जाती है जहाँ पर स्लोप होता है पहाड़ी का। इसके अलावा जो जनजाति होती है, ठीक है, जनजाति है उन वो इसमें झूम की कृषि भी करती हैं। जो पहाड़ों का एरिया है, कहा ना, कटीली झाड़ियाँ और कुछ ऐसे पेड़ उगाते हैं जो उनको काट के ये पूरे की पूरी ज़मीन को फर्टाइल बना देते हैं और बहुत ज़्यादा यहाँ पर वो खेती करना यहाँ पे शुरू कर देते हैं। तो जितनी भी जनजातियाँ हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट मिलेगी। अब कुछ यहाँ पे एरिया की बात कर लूँ कहाँ पे ये सबसे ज़्यादा आपको मिलेगी हमारी जो पर्वतीय मृदा है, तो यहाँ पे जो आपको ब्लू कलर से दिख रहा है, जैसे कि जम्मू कश्मीर का हिस्सा हो गया, सिक्किम हो गया, थोड़ा सा अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा हो गया, सबसे ज़्यादा आपको ये चीज़ यही मिलने वाली। तो हिमालयी क्षेत्र हो गया, उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी क्षेत्र हो गए और हमारा पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का थोड़ा सा हिस्सा हो गया, जहाँ पर आपको ये मृदा देखने के लिए मिलने वाली है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी पर्वतीय मृदा। उसके बाद आती है मरुस्थलीय मृदा। नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये मरुस्थल की मृदा है। तो यह मृदा दोस्त लगभग 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है, क्योंकि नाम ही है मरुस्थल। अगर ज़्यादा वहाँ पे बारिश होने लगी होगी तो उसको मरुस्थल क्यों कहेंगे, ठीक है। तो जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है वो हमारा मरुस्थलीय एरिया यहाँ पर कहा जाता है। इस क्षेत्र में दोस्त अधिकतर आपको बालू ही इकाई मिलेगी। बालू मतलब कि सैंडी सॉइल ही आपको यहाँ पे देखने मिलने वाली है। पर एक चीज़ यहाँ पे बहुत अच्छी है, इस मृदा में आपको लोहा और फास्फोरस बड़ी पर्याप्त मात्रा में आपको मिलने वाला है। भले ही यहाँ पे नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी है उससे कोई फर्क नहीं, पर लोहा और फास्फोरस यहाँ पे आपको बड़े तादाद पे मिलेगा, ठीक है। इस मृदा में जैसे कि मैंने आपको पहले वाली दूसरी मृदा पढ़ाया था कि उसमें मोटे अनाजों की खेती होती है, है ना, जो लेटराइट मिट्टी होती है, इसमें नहीं होती। इसमें भी आप देखोगे तो मोटे मोटे अनाज उगा सकते हो आप, ऐसा नहीं कि यहाँ पे मोटे उगा नहीं हो सकते, बिल्कुल उगा सकते हो, ठीक है। और अधिकतर तो यहाँ पे भी देखोगे कि आप मोटे अनाज की खेती होती है, बट अभी कुछ दिनों में आप देखोगे कि जैसे राजस्थान का एक जिला है, वहाँ पर गन्ने की खेती यहाँ पे चालू कर दी है। सोचो मतलब कि मरुस्थल का एरिया है, है ना, तो वहाँ पे कुछ ऐसी टेक्निक्स की गई हैं, इनके माध्यम से यहाँ पे मरुस्थल में भी गन्ने उगाए जाने लगे हैं, ठीक है। तो मेनली कौन कौन सी फसल थी, मेनली तो यहाँ पर आप चावल और गन्ने की देखो, हाँ ये लिखा गया फर्स्ट पॉइंट पे जो मैं आपको बता रहा था कि हाल ही में यहाँ पर आप देखोगे कि गन्ने और कृषि की प्रारंभ भी चालू कर दी गई है यहाँ पे राजस्थान में। तो अभी तक तो ये चीज़ यहाँ पे नहीं की जाती थी। अब बात कर लेते हैं लास्ट लवणीय मृदा। लवणीय मृदा यहाँ पे क्या होती है, तो लवणीय मतलब कि तो जिसमें सैलिनिटी ज़्यादा होती है। अब मैंने आपको बताया था चिल्का झील हो गई और ऐसी बहुत सारी झीलें हो गई जो कभी समुद्र से या किसी दूसरी जलधारा से जुड़ी हुई थी। अब किसी कारणवश वो मूल जलधारा से अलग हो गई, अब अलग हो गई और वाष्पीकरण हो गया, तो उस पानी के बाद जब उसका वाष्पीकरण हो जाता है तो केवल नमक ही यहाँ पे शेष बचता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे नमक का निर्माण होता है, सॉरी मृद नमक का निर्माण भी कह सकते हो और लवणीय मृदा का निर्माण भी होता है, ठीक है। ये दोस्त सबसे ज़्यादा कैल्शियम, सोडियम, कैल्शियम और पोटेशियम, इनकी मात्रा आपको अधिक मिलने वाली है, इसी कारण इसकी प्रवृत्ति क्षारीय हो जाती है, ठीक है। सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम की मात्रा अधिक होने के कारण ये मिट्टी क्या हो जाती है, क्षारीय हो जाती है। ये देखिए कुछ क्षेत्र है जहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये सबसे ज़्यादा आपको मिलेगी। तो पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्र हो गया, केरल का क्षेत्र हो गया, ये मिट्टी सबसे ज़्यादा आपको यहाँ देखने मिलने वाली है, ठीक है। पूर्ण रूप से ये अनुपजाऊ होती है। अनुपजाऊ मतलब कि यहाँ पे किसी भी तरह के अगर आप सोच रहे हो कि बड़े वाले अगर हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कुछ अच्छे अनाज लगा लेंगे तो ये अनुपजाऊ है। नमक में आप किसी भी प्रकार का यहाँ पर वो नहीं लगा सकते, कोई भी वेजिटेशन नहीं कर सकते, ठीक है। इस मृदा में हरी घास, जिप्सम का प्रयोग करके इसकी क्षारीयता को कम किया जा रहा है। अब बहुत सारे ऐसे प्रयास किए जा रहे हैं कि इस लवणीय मृदा को धीरे धीरे कम करने का, क्योंकि सैलिनिटी बहुत ज़्यादा है, नमक के तत्व बहुत ज़्यादा है, इस कारण से अब इसको हम यहाँ पे सरकार के द्वारा और बहुत सारे ऐसे जो एन जी ओज हैं वो यहाँ पे वर्क कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर कि जहाँ पर ज़्यादा समस्या हो रही है इस मृदा की तो उसको हम कम करें। नेक्स्ट होती है पीट एवं जैव मृदा। पीट एवं जैव मृदा को अगर मैं बताऊं तो ये हमेशा दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है, चाहे वो हमारा बंगाल का दलदली क्षेत्र हो या हमारे गुजरात का रण वाला कलची क्षेत्र हो, यहाँ पर ये मृदा सबसे ज़्यादा आपको मिलेगी। इस मृदा, इस प्रकार की मृदा काली मृदा, भारी और अम्लीय होती है, ठीक है। तो बाकी तो आपने देखा है कि सारी की सारी मृदाएं ओबियसली उनका ही वेट होता है, पर इस मृदा का वेट भी दोस्त यहाँ पे अच्छा होता है और अम्लीय प्रवृत्ति की यहाँ पे आपको मिलेगी, ठीक है। कौन कौन से एरिया हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा मृदा पाई जाती है? केरल हो गया, उत्तराखंड हो गया, है ना, सुंदरबन हो गया। तो ये ऐसे कुछ प्रमुख प्लेसेस हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको पीट और जैव मृदा मिलने वाली है। पीट और जैव मृदा के गुण मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं कि फॉस्फेट पोटाशियम की कमी होती है। केरल में इसमें नमक ज़्यादा सबसे ज़्यादा मिल जाएगी आपको ये, है ना। केरल में बहुत सारी ऐसी झील भी हैं दोस्त, वहाँ पे लगून लेक्स बहुत ज़्यादा हैं। अब बात कर लेते हैं मृदा क्षरण और उसकी समस्याएं क्या क्या हैं। तो भैया मृदा क्षरण केवल एक चीज़ से नहीं होता, पानी से, बल्कि और भी ऐसे कारक हैं जैसे कि हिमानी का खिसक जाना, ग्लेशियर्स हम बोलते हैं, ठीक है, या समुद्र की लहरें होना। तो ऐसे कुछ कारण हैं जिस कारण से ही इस मृदा में बहुत सारी यहाँ पर समस्याएं आने लगी हैं। अब रिसेंटली अगर हम दो चार साल, दो चार साल कह रहा हूँ, एक दो डिकेड की भी बात करूँगा, तो सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर सॉइल से रिलेटेड प्रॉब्लम मध्य प्रदेश में भी मिलने वाली है। और खासकर मध्य प्रदेश में भी वो चंबल की घाटी, वहाँ पे इतनी सारी रवीनास बनवा दी गई। रवीनास मतलब कि दोस्त होता है कि जो बीहड़ होते हैं ना, बीहड़ english में उसको रवीनास बोलते हैं। तो इतनी सारी बीहा बीहड़ बना दिए गए कि उस समय के जो डाकू हुआ करते थे वो सारे के सारे इसमें यहीं आकर छिपते थे, ठीक है।
तो ये सबसे बड़ी समस्या बन के सामने आई। ये देखिए इस तरह की ये जो बनी हुई है ना, इनको हम यहाँ पे बीहड़ भी कहते हैं और ये चलायमान नदी के द्वारा अपरदन भी किया गया है क्षेत्र। सो ये चीज़ भी आई थिंक आपको क्लियर हो चुकी होगी कि मृदा क्षरण के यहाँ पे कौन कौन सी यहाँ पे समस्याएं हैं। तो मैंने कुछ आपको यहाँ पे बताया। इसके अलावा कुछ और भी समस्याएं हैं, जैसे कि शिवालिक, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश में आप है ना, उत्तर प्रदेश हो गए, यहाँ पर आप देखोगे कि जो ढाल है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इसी ढाल के कारण यहाँ पे बहुत सारी रवीनाज भी हो चुकी हैं, रविनाश का भी निर्माण हो चुका है। तो ये देखिए किस तरह से यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन हो रहा है कि हम यहाँ पे पेड़ काट रहे हैं, तो पेड़ अपनी रूट्स में बहुत सारी मृदा को यहाँ पे होल्ड करके रखता है, ठीक है। अब हमने पेड़ ही काट दिया तो उसकी जो जो उसने होल्ड किया है वो कब तक उसको संभाल के रख सकेगा। तो ये चीज़ है, एक आपको यहाँ पे ये फैक्टर मिलेगा। इसके बाद कुछ और भी समस्या है मृदा क्षरण, हाँ ये समस्याएं मेन थी। अब फटाफट हम बात कर लेते हैं मृदा क्षरण यहाँ पे क्या होता है, सॉइल इरोजन क्या होता है। तो सॉइल इरोजन ऐसा नहीं है कि केवल नदी के द्वारा हो रहा है, और भी ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसके कारण सॉइल इरोजन होता है। तो जैसे सबसे सामने पहले तो आपके सामने ये टीवी में जो स्क्रीन चल रही देखिए कि एक नदी बह रही थी, बहते बहते वो क्या हुई, इसकी बाढ़ बाढ़ आ गई, तो उसने आसपास का एरिया को भी यहाँ पे कवर कर लिया। अब आसपास का एरिया तो कवर कर लिया, अब यहाँ पे जो सॉइल होगी वो मिट्टी की जलधारा के साथ बहकर आगे नहीं चली गई होगी, है ना। वही चीज़ होती है यहाँ पे कि जब मृदा अपरदन की दृष्टि से मृदा की दर से अधिक हो तथा मृदा निम्नीकरण एवं गंभीर समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो एक आपको ये चीज़ यहाँ पे ये मिलने वाली है। दूसरा, मृदा अपरदन के बाद, मृदा अपरदन के मैंने कुछ आपको कारण बताए थे, एक परतदार और दूसरा अवनालिका, ठीक है। परतदार और, और अवनालिका दोनों के बारे में हम यहाँ पे आज ही बात कर लेते हैं, क्या होता है परतदार और क्या होता है अवनालिका। परतदार से मतलब दोस्त यहाँ पे ये होता है कि जब जल या वायु मृदा की ऊपरी परत को बहाकर उड़ाकर ले जाती है तो उसे परतदार मृदा कहते हैं। सिंपल सी चीज़ है दोस्त, कोई चीज़ परत में है, है ना। अब परत मतलब कि लेयर ही फॉर्म में है और ऊपर की जो बिल्कुल लेयर है उसको चाहे जल के द्वारा, वायु के द्वारा, किसी भी तरह के दोस्त उसको बहाकर उड़ाकर अपने साथ ले जाना, अपने साथ ले जाना मतलब कि जहां उसका फ्लो है उसी डायरेक्शन में उसको आगे पुश कर देना, ठीक है। तो परतदार मृदा इस प्रकार निर्माण होता है। उसके बाद अब नालिका क्या होते हैं, तो ये चीज़ मैं ऑलरेडी आपको पहले ही समझा चुका हूँ कि ये छोटा, ये केव्स टाइप की भी होती हैं, छोटी छोटी सी केव्स, पता नहीं चलता कहाँ कौन सी केव्स है और कहाँ खुल रही है। तो इन केव्स में भी जो सबसे ज़्यादा ये चीज़ होती है कि जितने भी उस समय के अस्सी, नाइन्टीज़, एट्टीज़ के जो डाकू होते थे ना, वो यहीं पे छिपा करते थे। तो एक ये वाली समस्या हो गई, ये देखिए इस टाइप से आपको केव्स मिली जाएंगी यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट आती है दोस्त, अब बात कर लेते हैं कुछ उपाय, ऐसे कौन कौन से उपाय हैं जिससे यहाँ पर मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। तो ये कुछ उपाय हैं दोस्त, ज़्यादा से ज़्यादा हम निर्वर्तीकरण करें, खनन है ना, सागरी अत्याधिक पशुचरण, तो इन सारी चीज़ों को दोस्त हमें ये कुछ रीजंस हैं जिस कारण से सबसे ज़्यादा यहाँ पर मृदा का अपरदन हो रहा है, ठीक है।
तो ये मृदा अपरदन के हो गए साइंस, ये देख लीजिए, झूम कृषि हो गया, अपवाह में परिवर्तन हो गया, वैज्ञानिक हो गया। तो ये कुछ यहाँ पे उदाहरण है। अब बात कर लेते हैं मृदा अपरदन का प्रभाव। तो भैया मृदा अपरदन का प्रभाव क्या होगा? मृदा अपरदन का जो प्रभाव होगा ना, बहुत घातक और बहुत हानिकारक होगा। वो इसलिए होगा यहाँ पे कि कुछ टाइम बाद लोगों को ये लगने लगेगा कि हम खुद ही यहाँ पे फसल नहीं उगा पा रहे हैं, है ना। क्यों नहीं उगा पा रहे हैं? क्योंकि हमने मिट्टी की उर्वरता सब तक खत्म कर दी है। कैसे होगी? अपरदन हो चुका उसका, यही कारण है। तो फसलों की जैविक पदार्थ तथा पोषक तत्वों में कमी आ जाती है, क्योंकि वहां पर हम क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मृदा अपरदन हो रहा है। तो मृदा अपरदन को भी रोकना एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में यहाँ पे सामने आया। अब मृदा अपरदन का प्रभाव क्या पड़ता है? तो सबसे बड़ा प्रभाव तो यहाँ पर यही पड़ गया ना कि मृदा के कण स्थानांतरित होते हैं जब एक जगह से दूसरी जगह, तो उस जगह पे मान लो अगर बीज बोए गए हैं, है ना, इस तरह से पेड़ खिलने हैं, तो अब वहाँ पे, हाँ जी बिल्कुल सही, तो बीज खिलने हैं ना, मतलब कि साइड्स होंगी ऊपर, है ना। तो अब मृदा को क्या हो गया, वहाँ पे अपरदन कर दिया गया, है ना। तो पहली परत, दूसरी परत, ये सारी की सारी परत उनके ऊपर एक के ऊपर एक बन गई, तो वो बीज खिली कैसे पाएंगे? वो पेनिट्रेट ही नहीं कर पाएंगे इतनी बड़ी मृदा को, और कर पाए तो सौ में से मान के चलो नब्बे तो मर ही जाने, केवल दस ही दस यहाँ पे कर पाएंगे। तो एक ये भी आपको मृदा समस्या सबसे बड़ी यहाँ पे शो हो रही है। तो दोस्त ये कुछ टेबल है, आप इसको देख लीजिएगा, ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्टेड करते हैं मृदा अपरदन के लिए। यहाँ पे मैंने सारी के सारी टेबल फॉर्म में आपको बता रखा है, ठीक है। अब मृदा अपरदन की समस्याएं भी बात कर लो भैया, वर्तमान में सबसे बड़ी अगर समस्या के रूप में कोई चीज़ यहाँ पे सामने आई है हमारे पास, तो वो आई मृदा अपरदन की समस्या। सबसे बड़ी टाइम पे देखो तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आई सी ए आर के अनुसार अधिकांश भूमि मृदा क्षरण की समस्या से ग्रसित है, तो बिल्कुल होगी ही होगी। तो हमारे मध्य प्रदेश के अलावा भारत की भी जितनी भूमि सबसे बड़ी भूमि है ना, वहाँ पर भी सबसे ज़्यादा मृदा अपरदन की समस्या हो रही है। तो एक अनुमान लगाया गया है यहाँ पे, उसमें बताया गया है कि एक सौ छब्बीस दशमलव छः मिलियन हेक्टेयर पर मृदा अपरदन से प्रभावित है, ठीक है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि केवल वो नदियों के द्वारा हो रहा है, कुछ और भी कारक हैं जिस कारण से यहाँ पे क्या होता है, मृदा का अपरदन होता है, ठीक है। तो ये मैंने कुछ दोस्त यहाँ पे आपको दे रखी हुई है कुछ समस्याएं, प्लीज़ आप इसको एज it is याद कर लीजिएगा, इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ने का है ही नहीं इन समस्याओं के बारे में, सीधा आपको यहाँ पे क्या हो जाएंगे वो सारी की सारी समस्याएं याद हो जाएंगी, ओके। तो thank you very much for joining this course और please use my code A D Y T for ten percent discount. कल हमारी आठ बजे मुलाकात होती है। अगर आप फ्री कोर्सेज देखना चाहते हैं unacademy के, तो उसकी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करिए, M P P S C Vyapam goal choose करिए और फिर आप फ्री वीडियोस भी देख सकते हैं। पर मैं कहता हूँ अगर आपने सब्सक्रिप्शन लिया है तो आपकी एक स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई यहाँ पे की जाएगी। तो use my code A D Y T for ten percent discount in any courses, चाहे दो साल का हो या एक साल का हो, ओके। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मुलाकात होती है हमारी कल सेम टाइम आठ बजे और एक न्यू सेशन के साथ। चलिए तब के लिए बाय बाय।